हलो दोस्तों शड़ी मोड में आपको स्वगत है पिहार प्लिश कुष्टेबल भरती 2021 यह मिनी मोक्ष्ट सेबेन है सभी कुष्ण ध्यान पुरुवक आपको देखना है और कमेंड बुक्स में अस्कोर बताते चलना है ठीक तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं कुष्ण अवर प सरकार के पर्थम वीधी अधिकारी समझा जाता है ठीक इनकी नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है तो राष्टपती द्वारा किया जाता है यह याद रखेगा पहले के एंसर क्या वाज़ेगा सी हो जाएगा कुष्ण नमबर देखिए कि लोग शभा के लिए पाश विधान सरसुधन किया गया था और वहीं आपको 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था ठीक यह दिहान मर रखिएगा बोट डालने के उम्र अगर पंचायत में किसी चुनाव लड़ने के लिए खाड़ा होना है तो 21 वर्ष चाहिए होता है अब यहां पर मैं आपको बता दू कि उपराष्ट पती के लिए 35 वर्ष राष्ट पती के लिए 35 वर्ष राजपाल के लिए 35 वर्ष मिनमम अपका एस पूश रकता है मिसकी निम्तम एस चाहिए लोग सभा के लिए 25 वर्ष चाहिए राज सभा के लिए 30 वर्ष चाहिए बिधान सभा के लिए परफिमिक्ता परदान करता है ठीक आपको पता है कि संसद पूरे देश के लिए कनून बनाता है और राज के जो बिधान पालिका या बिधान सभा होती है वो आपको अपने राज जी के लिए बनाती है यह किसके अंत्रकत इसको अधिकार दिया गया है ति आर्टिकल 245 में य की राज के जो कनून बनाये गए राज के आपको बिधान सभा और जो संसद के कनून बनाया आपको संसद द्वारा पूरे मुर act की कनून बनाये जाता है ठीक यह धियान मर कोरत सबीधान के आत्मा कहते है अं बेटकर जीने इन्हें आपको बदirtिस को और बदिस यह यह आपको rate जारी किया जाता है सुप्रिम कोड़ द्वारा fundamental right के हनुन जो होता है उसको बचाने के लिए ठीक यह भी ध्यान मर रखिएगा आप देखिए आगे question है question number four देखिए कि निमलेखित में कौन सा कर भारत सरकार द्वारा नहीं लिया जाता है तो भारत सरकार द्वार यहाँ पर मारग कर जो है यह नहीं लिया जाता है आपको केंदर सरकार द्वारा या भारत सरकार द्वारा नहीं लिया जाता है तो four cancer day लगा लिजिएगा सेवा कर जिसे जीस्टी बोला जाता है यह indirect tax है question number five एक कि किस घटना को तुर्की में खलीफा बहाल करने के रूप मे जाना जाता है तो किस घटना को तुर्की में खलीफा बहाल करने के लिए जाना जाता है आपको इसके लिए अंदोलन हुआ था क्योंकि वहाँ पर खलीफा के जो पथ्य उसी खतम कर दिया गया था और यहां के मुस्लिम अंग्रेजों के विरुद्ध हो गये थे और आपको ब्रीटेन की ब्रुद्ध तो फिर गांथी जी नहीं इस अंदोलन में आपको भूमिकानी भाया था तो यहां पर देखिए गए यह होगा खिलाफत अंदोलन 2019 में ही शुरुआत हुआ था डी हो जागा इसका एंसर मोपला बिद्रोह कहां पर हुआ था यह केरल में हुआ थ तिक लर्ड हर्डिंग के समय उस में जार्ज पंचम भी आने वाले थे और उसी को देखते हुए यह बंगाल भी भाजन को आपको चुनेशु पाच महुआ था उसे पलड़ दिया गया था और यह बंगाल भी भाजन के बाद कौन से अंदोलन तो सौदेशी अंदोलन भी श आपको सुझते थे कि अंग्रेजों दौरा निवेदन करकर और आयसे करकर हम आपको सवतंतरता के लिए अगरसर रहेंगे लेकिन जब रोलेट एक्ट आया तो रोलेट एक्ट की मुख आप देखिएगा इसके बाद ही गांधी जी अंग्रेजों के विरुद में अगदम ख देखिएगा उसके तुरंत बाद जलिया वाला बाग हत्याकांड हो गया था 13 अप्रिल 19 को ही और फिर यह जो है ना इनके मानसिक स्थिती एकदम विगाड़ दिया अंग्रेजों के खिलाफ एकदम विरुद्ध के भावना उत्पन कर दे ठीक और ये असायोग अंदोलन उ इसागरो में कौन से पर नामा नहर द्वारा जूड़े हुए हैं पर मैं बता दू कि यह सबसे चोडा आगर नाधी पूछे तामेजन लगाईएगा ये कुशन पूछा जाते चुका है ये मिलिकट साग़ों महसागरों में कौन से फानामा नहर द्वारा जुड़ हुए है पॉनामा नहर जो है किसक Whew a नहर जो है यह किसको किसको जोड़ता है ताप देखिए अपको परसांत महसागर में इसकी Pacific Ocean को Atlantic Ocean से जोड़ता आपको पर होता है तो यह आपको इसके इसके बीच से आपको परापार होता है तो यह देखिए गूंगोतरी को अस्थापित किया गया था वरफ जमा रहत है तो यह है आपको देनमार्क याद रखियेगा काफी ज्यादा दूद ऊधोग के लिए प्रख्यात है चोटा से लेकिन ज्यादा ये दूधा होता है सबसे ज्यादा जो तो होता है यह बारत में होता है और सबसे ज़्यादा पसू भी भारत में ही पाई जाती है और भारत में ही सबसे ज़्यादा कहा होता है तो यूपी में होता है यह भी द्यान में रखिएगा और उसमें किसके कारण यह तो प्रिष्टिय जो तनाव होता है उसी के कारण तक प्रिष्टिय तनाव के कारण ही पानी के प्रिष्टिय तनाव के कारण ही वह पानी के सता पर आराम से तैर सकते हैं यह आपको यह भी बोल सकते हैं नुकुईला वह भी पानी के सता पर तैर ज sunshine बीटामिन ईका और इसके कमी से और इसी लिए बोला जाता है कि ताजिस अब हरीपतिदार सब्भ खाने से बिटामिन e ज्यादा मिलता है क्वूदा की अंसर क्या हो जागा यहाँ यहां पर्ट स्बस्कार कीChris ओर कि로 मुस्तिक का कुनसा भाग भूख प्यास और सचेंद्र करता है गाए अब को बताना है यह आपके सामने अप्सन है यह करता है हाइपस्थेलमस हाइपस्थेलमस जो है यह आपको मस्तिक का भाग है जो कि भूख प्यास और नेंद्रा को केंद्रित करता है ठीक तो पंदरा के अंसर यह हो जागा और विटामिन वी टुवल का नाम है साइबो कॉबालीन जो कि आपको गाजर में सबसे जादा मिलता है और विटामिन डी तो आप जानते ही मचली के तेल हुआ या आपको सूरज के प्रकास हुआ उसमें मिलता है कुश्चन नमर 17 देखे उस बिग्यानी का नाम बताई है जिस यह जो दिया गया था यह कि कि किसी को आपको जिसमें दरब्मान होना चाहिए वह उर्जाम बदल सकता है और यह बराबर एमसी अस्वार की फर्मूला भी इन्होंने दिया था ठीक यह है आपको सबसे बड़ा बेग्यानिक अस्टीन थे 17 कैंसर डी हो जागा कुश्चन आपको देवा सुर में और सूर एक दूसरी की अपोजीट है मिसकी एक दूसरी में यह क्या हो रहे हैं एक दूसरी के दूसरी में यह क्या हो रहे है यह सब्सक्राइब कुश्चन नबर 22 भारत में नमलीखित परवटों को उत्तर से दचड की और सही करम कौनसा है तो यह प्रवत का नाम दिया है उत्तर से में इसके ऊगा यह हो जाएगा कुश्य नम्र भी 29 कि पाक जल ड्मर उमद्ष बो मत वbt जो है यह ईए लिएक इसके किसße बीच में इस्तितन है यह आपको बताना है कुश्य प्रवाहित होता है तो शेत्रफल के द्रिष्टी से सबसे छोटा राजि कौन सा है गुवा है उसी में ये परवाहित होता है है तो शेत्रफल के द्रिष्टी गुवा है और जनसंख्या के द्रिष्टी से सबसे छोटा राज disgust कम है जन संख्या के द्रिष्टी से सबसे बड़ा राज जो यह उपी है और द्रिष्टी से सबसे चल् 확 किसारों आधरीज यह sm Grand मौली कर्तब के बारे पूछ रहे हमारे जब सभीधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को तो उच्छे में मौली कर्तब नहीं था ठीक में 11 मौली कर्तब है अभी और इसमें जो हो जागा यह हमारी मिली जुली संस्कृति के समरित विरासत को सरफचित करना और महुत परदान करना यहीं आपको हो जाएगा अब यहां पर कितने कुश्चन आपने सही कि जरूर बताईएगा और फिर मैं आपको बता देता हूं कि बिहार पुलिस को स्टेबल के लिए अगर आप टेस्ट नहीं जॉइन किया है तो जल्दी से टेस्ट जॉइन के लिजे 35 फुल मौक टेस्ट मात्र 21 रुपया में जॉइन कर सकते हैं कैसे जॉइन कीजिएगा चलिए मैं बता देता हूं डिस्क्रिप्शन बोक्ष में एक न मौक टेस्ट लगा सकते हैं 35 फुल मौक टेस्ट मात्र 111 रुपया में आप लगा सकते हैं जिसका सभी कुश्षन जो होगा वो सलेबस पर आधारित होगा और इसमें आपको क्या क्या भी विश्यस्ता मिलने वाला है तो सबसे पले हिंदी इंग्लिस दोनों में आपको प्र दिसलेशर होगा एक परसंद पर पॉइंट वाइस दिसलेशर दिया हुआ है जो कि उस पॉइंट भी आपको उंपोर्टेंट होगा वहां सभी कुश्षन आपके बन जाते हैं एक्जाम में ठीक आगे चलते हैं फिर यहां पर सभी डाउट का जवाब तुरंत दिया जागा मात्र 111 रुपया में है इसमें कैसे आप जोइन कर सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना होगा कि अपने प्लेयर स्टोर से एक्जाम स्टूड़ एप्स जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा यहां पर लोगों देख लिए एक्जाम स्टूड़ 14 MB का एपस है और आसानी स द्रोगा 2020 का भी टेस्टी स्टार्ट हो चुका है बिहार प्लिस कुंस्टेबल का आपको 35 मोग टेस्ट मात्र 111 रुपया में आप लगाईएगा जिसमें हंडेट कुशन होगा और टाइमिंग के एक कोडिंग आपको सेट किया होगा ठीक टाइम भी उस पर दिखाएगा आ यहां से डेली क्यूज भी लगा सकते हैं अगर कोई भी दिक्कत होता है डाउनोड करने में या कोई भी परिसानी होती है तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर मिलेगा वहाँ पर मैसेज कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कोई भी अगर परिस चकते हैं वीडियो दखने के आपको बहुत बहुत धन्यों होता है